अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस हेल्दी टेस्टी पोटैटो बाइट की रेसिपी, जिसे मैंने बिना फ्राई करे बनाया है। जी हाँ, आपने सही सुना, बिल्कुल कम तेल का इस्तेमाल करके आप इसे बना सकते हैं। अगर आपके पास अवन या ओटीजी है तो आप बिल्कुल आसानी से इसे बना सकते हैं और काफ़ी हेल्दी और टेस्टी ये बन के तैयार होता है। आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफ़िन के लिए या इवनिंग स्नैक्स के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए थोड़े से पोटैटो मैश करे हुए। उसमें हम डालेंगे एक चम्मच ब्रेड क्रम और प्याज। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर, अपने स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा कुटा हुआ लाल मिर्च। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें मैश कर लेना है और मैश करने के बाद हम एक प्लेट में ले लेंगे थोड़ा सा पानी और अपने ब्रेड के चारों कोनों को इस तरीके से कट कर लेंगे। और कट करने के बाद हम अपने ब्रेड को इसमें डिप करेंगे, प्रेस करेंगे और प्रेस करने के बाद हम अपने आलू के मिक्सचर को इसके बीच में इस तरीके से रख के मोड़ देंगे। आप मनचाहा शेप दे सकते हैं, मैंने इससे गोल ही शेप दिया है। तो ये देखिए बिल्कुल आसानी से इस तरीके से आपको बना लेना है। तो चलिए एक और मैं आपको बना के दिखाती हूँ। सबसे पहले आपको ब्रेड को इसमें डिप करना है और बिल्कुल अच्छी तरीके से इसके पानी को प्रेस करके निकाल देना है। ज़्यादा प्रेस मत करना वरना ये टूट जाएंगे। और आलू को मिक्सचर को इसमें डाल के इस तरीके से मोड़ देना है। तो बिल्कुल इसी तरीके से मैंने अपने सारे पोटैटो बाइट रेडी कर लिए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने अवन की तरफ। अवन को प्री हीट करने के लिए सबसे पहले हम इसके अंदर रखेंगे अपनी मिडिल जाली। मिडिल जाली को इसके अंदर रखने के बाद हम अपने डोर को लॉक कर लेंगे और कन्वेक्शन का बटन दबा के 180 डिग्री टाइम को इंक्रीज़ करके 200 में सेलेक्ट कर देना है और स्टार्ट दबा देना है, जिससे हमारा अवन हो जाएगा प्री हीट। प्री हीट जब तक हमारा अवन होता है हम अपने ट्रे को ग्रीस कर लेंगे ऑयल से और अपने पोटैटो बाइट को एक एक करके इसमें सजा लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से आप चाहें तो एक साथ बहुत सारे इसमें बना सकते हैं। और इन सभी को लगाने के बाद बिल्कुल ना के बराबर का तेल आपको इसमें लगा देना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। और इसमें हल्का सा कलौंजी या सफ़ेद तिल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अवन हो चुका है हमारा प्री हीट। अब हम अवन को करेंगे स्टॉप और अपने ब्रेड पोटैटो बाइट की जो ट्रे है वो उसी के अंदर डाल देंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। डोर को ज़्यादा देर हमें खुला नहीं रखना वरना अवन हमारा हो जाएगा ठंडा। तो ये देखिए मैंने डोर को अब लॉक कर दिया है और 9 मिनट के टाइम को बढ़ा के 16 मिनट में सेट कर दिया है। तो चलिए आते हैं अब हम 16 मिनट के बाद, तब तक इंशाल्लाह हमारे बाइट रेडी हो जाएंगे। तो ये देखिए 16 मिनट हमारे हो चुके हैं और बस कुछ ही सेकंड बाकी हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कैसे बना है हमारा ब्रेड पोटैटो बाइट बिना फ्राइंग करे।
तो ये देखिए, अवन को कर दिया है मैंने ऑफ और माशाल्लाह से कितना बढ़िया हमारा ब्रेड पोटैटो बाइट बनके तैयार हुआ है। आप अगर चाहें तो इसमें ऑयल की जगह दूध को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे इसका कलर और भी खूबसूरत आएगा। और ये देखिए नीचे से कितना खूबसूरत कलर आया है इसका, आप देख सकते हैं। बिना दोनों साइड से बेक करे मैंने इसे एक ही बार में कितनी आसानी से बनाया है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप चाहें तो बिल्कुल हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं बिना किसी झंझट के। और अगर आपके पास अवन या ओटीजी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सेम मेथड का इस्तेमाल करके आप फ्राई भी कर सकते हैं इसे। वो फ्राई करने के बाद भी काफ़ी अच्छी लगेगी आपको खाने में। तो कैसी लगी आज की मेरी शेयरिंग आपको, कैसे लगा मेरे ये रेसिपी यूनिक सा, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये जितना देखने में खूबसूरत है, खाने में भी उतना लजीज बना है। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।